नमस्कार दोस्तों, Swaraj Coaching Institute के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, कल शाम को प्री Agriculture टेस्ट परीक्षा का परिणाम घोषित हुआ और स्वराज कोचिंग के छात्रों ने भी इस परीक्षा परिणाम में खूब सारी सफलताएं प्राप्त की है। अब मैं स्वराज कोचिंग के कुछ छात्रों के प्राप्त अंक आपके सम्मुख प्रस्तुत कर रहा हूँ। छात्र का नाम है विशाल कुमार तिरोले, इनके नंबर हैं एक सौ सैंतीस दशमलव चार तीन। इसके बाद हैं छात्र कुंदन सिंह राजपूत एक सौ बत्तीस नंबर। इसके बाद हैं छात्र निक्की किरार एक सौ उनतीस दशमलव नौ चार, छात्र नवीन कुंभज एक सौ उनतीस दशमलव नौ चार, छात्र हरिओम पाटीदार एक सौ छब्बीस दशमलव सात, छात्र प्रभाकर चौबे एक सौ चौबीस दशमलव पाँच तीन, छात्र राजू गिर गोस्वामी एक सौ बाईस दशमलव चार नौ। ये मैं उन छात्रों के नाम और नंबर आपको बता रहा हूँ जिनके बहुत अच्छे नंबर आए हैं। इसके अलावा मेरे पीछे लगी स्क्रीन पर आपको उन सभी छात्रों का परिणा-, परीक्षा परिणाम प्रस्तुत होगा जो सिलेक्शन के लायक नंबर ला चुके हैं, जो उनतीस छात्र हैं जिनकी मैंने अभी बात की थी। दोस्तों, आप सभी को मालूम ही है, बीस जून को हमने स्वराज कोचिंग की घोषणा की थी। एक जुलाई से हमको बच्चे मिलना शुरू हुए। एक जुलाई के बाद बच्चे हमसे जुड़ते गए। हमारे पास परीक्षा की तैयारी के लिए तीन से चार महीने का छोटा सा एक समय था। साथियों, इतने छोटे समय में भी लोग हम पर भरोसा करते हुए हमारे संस्थान की ओर मुड़े, हमारे पास पढ़ने के लिए आए और इस छोटी सी अवधि में लगभग तैंतालीस, फोर्टी थ्री छात्रों ने हमारे यहाँ एडमिशन लिया। और बड़े हर्ष और खुशी की बात यह है कि तैंतालीस में से उनतीस छात्रों का चयन हो गया है। इन सभी के अंक इतने हैं कि ये आसानी से Agriculture कॉलेजों में चयनित हो जाएंगे। साथियों, इसके अलावा शाम के समय एक स्पेशल बैच भी हमारे यहाँ चलती थी। उस स्पेशल बैच में हमसे कुछ विशेष बच्चे सब्जेक्ट पढ़ने के लिए आते थे। वो सारे बच्चे प्रावीण्य सूची में खूब अच्छे नंबर लाकर अच्छा स्थान प्राप्त कर चुके हैं। इस वीडियो के माध्यम से मैं उन सभी छात्रों को खूब सारी बधाई प्रस्तुत करता हूं। वो अपने जीवन में खूब सारी तरक्की करें और उनका खूब सारा धन्यवाद भी प्रस्तुत करता हूं।
कि इतना सब हुआ, उसके बाद भी उनका विश्वास हम पर कायम रहा, हमने भी उनके ऊपर मेहनत करी, उन्होंने खूब सारे अच्छे नंबर हासिल किए। ये बात केवल वो छात्र और हम लोग ही जानते हैं कि वो कौन से छात्र हैं जो प्रावीण्य सूची में हैं और हमारे पास शाम को पढ़ने आते थे। साथियों, हम और हमारी शिक्षण पद्धति हमेशा से कमज़ोर, गरीब और पिछड़े छात्रों के लिए रही है। हम उन्हीं के लिए पढ़ाते हैं, उन्हीं को चयनित करने के लिए हमको जाना जाता है। हम हमारे इसी कार्य को पूरे विश्वास और दृढ़ता के साथ आगे भी भविष्य में जारी रखेंगे। इसी कार्य में आप सभी का सहयोग और प्रेम हमको हमेशा मिलता रहेगा। इन्हीं आशाओं के साथ बहुत बहुत धन्यवाद।